बिहार में प्राथमिक शिक्षकों के लिए इस वक्त की बड़ी अपडेट आ रही है। बीएड किए हुए प्राथमिक में नियोजित शिक्षकों के लिए इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट आपको पता ही होगा। हाल ही में पटना हाई कोर्ट की तरफ से जो आदेश दिए गए थे, यानी कि जो फैसला दिया गया था, उस फैसले के खिलाफ दस हज़ार नियोजित बीएड शिक्षकों को बचाने के लिए जो राज्य सरकार है वो सुप्रीम कोर्ट जाने की तैयारी पूरी कर ली है। और यहाँ पर आप लाइव देख पा रहे होंगे, दस हज़ार शिक्षकों की नौकरी बचाने सुप्रीम कोर्ट जाएगा शिक्षा विभाग। सर्वोच्च न्यायालय में दायर होगी एसएलपी। शिक्षा विभाग को मिली इस महाधिवक्ता की राय। इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट, राज्य में पहली से पाँचवीं कक्षा के बीएड योग्यताधारी नियोजित शिक्षक फिलहाल बने रहेंगे। ऐसे तकरीबन दस हज़ार नियोजित शिक्षकों की जो सेवा है में बनाए रखने के लिए राज्य सरकार जो है वो पटना उच्च न्यायालय के फैसले को सर्वोच्च न्यायालय में चुनौती देगी। ये इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट है। इस पर महाधिवक्ता की जो राय है वो ली जा चुकी है। महाधिवक्ता की राय के मुताबिक जो राज्य सरकार है उसके द्वारा सर्वोच्च न्यायालय में एक सिविल रिव्यू पिटीशन एसएलपी दायर की जाएगी। इस पर शिक्षा विभाग के स्तर पर सैद्धांतिक सहमति पहले ही बन चुकी थी। बीएड योग्यताधारी संबंधित दस हजार नियोजित शिक्षक राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में पहली से पाँचवीं कक्षा के शिक्षक के रूप में छठे चरण में नियोजित हुए थे। इसके साथ ही आपको पता होगा कि पटना उच्च न्यायालय का फैसला आने के बाद से छठे चरण में नियोजित पहली से पाँचवीं कक्षा के बीएड योग्यताधारी तकरीबन दस हजार शिक्षकों में खलबली मची हुई है। फिलहाल अभी ये शिक्षक स्कूलों में बने रहेंगे और जो बिहार राज्य सरकार के शिक्षा विभाग है वो जल्द ही आपको पता होगा सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दायर करने जा रही है। इस वक्त की सबसे बड़ी अपडेट है। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस तरह की और भी लेटेस्ट न्यूज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते भी एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching.